नमस्कार, Jmol में enzymes के 3D models पर इस tutorial में आपका स्वागत है। इस tutorial में हम Jmol panel पर human pancreatic hexokinase के structure को load करना सीखेंगे, secondary structure के display को संशोधित करना सीखेंगे, active यानि सक्रियसाइड पर amino acid residues को highlight करना सीखेंगे, enzyme के substrate और cofactors को highlight करना सीखेंगे और protein के लिए रामजंदर plot को देखना सीखेंगे। इस tutorial के लिए आपको basic biochemistry का ज्यान होना चाहिए और Jmol application window के basic operations के साथ पर इचित होना चाहिए। क्रपया Jmol application के करम में proteins और macromolecules tutorial को देखें। यह निमनी link पर उपलब्द है। इस tutorial को record करने के लिए मैं उपयोग कर रही हूँ Ubuntu operating system version 12.04, Jmol version 12.2.2, Java version 7 और Mozilla Firefox browser 22.0. Jmol window खोलें और hexokinase enzyme का structure लोड करें। मैं internet से जुडी हुई हूँ इसलिए मैं structure को सीधे PDB website से लोड करूँगी। ऐसा करने के लिए file menu खोलें, नीचे जाएं और get PDB विकल पर क्लिक करें। स्क्रीन पर एक input dialogue box दिखता है, text box में hexokinase के लिए चार अक्षर का PDB code 3IDH टाइप करें। यह code protein databank website से प्राप्त किया गया था। अगर आपके पास कारेकारी internet connection नहीं है, तो toolbar पर open up file icon प्रियोग करके मौजूदा PDB file खोलें। OK बटन पर क्लिक करें। hexokinase का 3D structure जिसे glucokinase भी कहते हैं स्क्रीन पर खोलता है। File menu प्रियोग करके console window खोलें। जैसा console पर पदर्शित है, panel पर substrate glucose के साथ human pancreatic glucokinase के लिए structure है। Console को बंद करें। Panel पर हमारे पास hexokinase का ball और stick model है। Panel पर protein model से water molecules को हटाएं। यह प्रक्रिया J.Mol tutorial proteins and macromolecules में विस्तार से समझाई गई है। Hexokinase enzyme के बारे में, Hexokinase 465 amino acids का monomeric protein है। यह दो domains एक बड़ा domain और एक छोटा domain रखता है। इस enzyme के लिए सक्रियसाइट दो domains के बीच cleft यानि दरार में इस्तित होता है। Hexokinase के लिए सक्रियसाइट 3 amino acid residues रखता है। 204 पर aspargene, position 231 पर aspargene और 256 पर glutamic acid। alpha-d-glucose इस enzyme के लिए substrate है। अब Jmol Panel पर पापस जाते हैं। हम सक्रियसाइट पर enzymes के घटकों जैसे substrate, cofactor या amino acid residues को highlight या चुन सकते हैं। एक विशेज घटक को चुनने के लिए right click प्रयोग करके pop-up menu खोले। Select विकल्ब तक नीचे जाएं। Submenu से proteins by residue name चुने। यहां अलग-अलग amino acids सुची बद हैं। इसको चुनने के लिए amino acids के नाम पर क्लिक करें। Amino acids शीशकों जैसे polar, non-polar, basic, acidic, uncharged आदी के अंतगत वर्गी करत भी किये गए हैं। Metal iron, potassium और substrate glucose, hetero menu में सुची बद हैं। हम substrate binding site को असानी से ढूंडने के लिए enzyme के display को संशोधित कर सकते हैं। अब हम protein के परमानों के रंग और display को बदलते हैं। Pop-up menu खोले, select पर जाएं और protein विकल्प तक नीचे जाएं। All पर क्लिक करें। दुबारा pop-up menu खोले, style तक जाएं। फिर scheme तक जाएं। और sticks विकल्प पर क्लिक करें। अब हमारे पास panel पर protein sticks डिस्पले में है। अब रंग बदलने के लिए दुबारा pop-up menu खोलें। Color atoms पर जाएं। और blue विकल्प पर क्लिक करें। हमारे पास स्क्रीन पर hexokinase का model blue रंग में और sticks डिस्पले में है। सब्स्टेट को देखें। क्लेप्ट में alpha-dglucose, ball और sticks डिस्पले में है। सब्स्टेट को highlight करने के लिए pop-up menu खोलें। सलेक्ट पर जाएं। फिर heteron और glc-alpha-dglucose पर क्लिक करें। pop-up menu पर दोबारा क्लिक करें, style तक नीचे जाएं, scheme और sticks विकल्प पर क्लिक करें। रंग बदलने के लिए दोबारा pop-up menu खोलें, color, atoms पर जाएं और white विकल्प पर क्लिक करें। पैनल पर इस पष्ट रूप से highlight किये हुए substrate की position के साथ हाइजोगाइनेस का model है। हम amino acids को highlight करने के लिए सक्रिय साइड पर उनका रंग बदल सकते हैं। ऐसा करने के लिए हमें console window पर command टाइप करना है। जैसा पहले उलिखित है, सक्रिय साइड पर amino acids हैं। position 204 पर aspargene, position 231 पर aspargene और 256 पर glutamic acid। File menu प्रयोग करके console window खोलें, console पर क्लिक करें। मैं console window को magnify करने के लिए K mag screen magnifier का प्रयोग कर रही हूं। dollar prompt पर टाइप करें, select, square bracket में aspargene के लिए asn bracket बंद करें। 204 जो position है, semicolon color atoms orange, enter दबाएं। ध्यान दें कि aspargene residue के पर्मानू अब orange रंग में है। keyboard पर apero button दबाएं और command को edit करें। amino acid की position को 231 और पर्मानू के रंग को red से edit करें। enter दबाएं। दोबारा apero की दबाएं और amino acid के नाम को glu जोकी glutamic acid है और position को 256 से edit करें। पर्मानू का रंग green और enter दबाएं। पैनल पर हमारे पास substrate और highlight की हुई सक्रियसाइट के साथ hexokines का 3D model है। यहां पर्पल रंग में दिखाया गया potassium पर्मानू भी model में highlight किया हुआ है। हम Jmol में एक विशिष्ट protein के लिए रामचंदरन plots भी दिखा सकते हैं। कंसोल पर dollar prompt पर टाइप करें। plot रामचंदरन। एंटर दबाएं। स्क्रीन पर हमारे पास hexokines के लिए रामचंदरन plot है। डेटाबेस से PDB files प्रयोग करके भिन enzymes लोड करने की कोशिश करें। secondary structure के display को बदलें। इसको सारा इचित करते हैं। इस टुटोरियल में हमने सीखा PDB प्रयोग करके human pancreatic hexokines के structure को लोड करना, secondary structure के display को संशोधित करना, सक्रियसाइड पर amino acid residues को हाइलाइट करना, substrate और enzymes के cofactors को हाइलाइट करना, और protein के लिए रामचंदरन plots देखना। नियतकारे में, jmol panel पर enzyme, lysozyme की .pdb file लोड करें। enzyme से जुड़े substrate को हाइलाइट करें। सक्रियसाइड पर amino acids को हाइलाइट करें। हिंट, pdb database से lysozyme की .pdb file प्राप्त करें। इस URL पर उपलब्द वीडियो देखें। यह spoken tutorial project को साराइशित करता है। अच्छी bandwidth ना मिलने पर आप इसे download करके देख सकते हैं। spoken tutorial project team, कारेशालाईं चलाती है और प्रमान पत्र वित्रत करते हैं। अधिक जानकारी के लिए क्रप्यहा में लिखें। इस spoken tutorial project, Talk to a teacher project का हिस्सा है। यह वारत सरकार के MHRD के ICT के माधियम से रास्ष्य साक्षरता मिशन द्वारा समर्थित है। इस मिशन पर अधिक जानकारी इस link पर उपलब्द है। IIT Bombay से मैं शुर्ति आ रहें आपसे फिदालेती हूं। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। हमसे भ पाद के लिएर प्रवादू हमसे प्रवादू प्रवादू